दादी नानी ने बताए घर में बरकत लाने के उपाय। नंबर एक, घर में सुबह सुबह कुछ देर के लिए भजन अवश्य लगाएं। नंबर दो, पूजा सुबह छः से आठ बजे के बीच भूमि पर आसन बिछाकर पूर्व या उत्तर की ओर मुंह करके बैठकर करनी चाहिए। पूजा का आसन जूट अथवा कुश का हो तो उत्तम होता है। नंबर तीन, आरती, दीप, पूजा, अग्नि जैसे पवित्रता के प्रतीक साधनों को मुंह से फूंक मारकर नहीं बुझाएं। नंबर चार, मंदिर में धूप, अगरबत्ती व हवन कुंड की सामग्री दक्षिण पूर्व में अर्थात अगन्य कोण में रखें। नंबर पाँच, घर में कभी भी झाड़ू को खड़ा करके नहीं रखें, उसको पैर नहीं लगाएं, ना ही उसके ऊपर से गुजरें, अन्यथा घर में बरकत की कमी हो जाती है। झाड़ू को हमेशा छुपा कर रखें। नंबर छः, पहली रोटी से घी और गुड़ मिलाकर थोड़ा सा तोड़कर चूल्हे में भोग अवश्य लगाएं। नंबर सात, पहली रोटी गाय के लिए निकालें तथा रोटी पर घी लगाकर थोड़ा सा गुड़ रखकर गाय को खिलाएं। इससे देवता खुश होते हैं तथा पितरों को भी शांति मिलती है। नंबर आठ, घर में कभी भी जाले न लगने दें, वरना भाग्य और कर्म पर जाले लगने लगते हैं और बाधा आती है। नंबर नौ, रसोई घर या चूल्हे के पास जूते चप्पल लेकर न जाएं तथा ना ही उन्हें पहनकर खाना खाएं। इससे पितृ देवता तथा माँ लक्ष्मी नाराज होती हैं तथा कंगाली, बर्बादी, कलेश, दरिद्रता सब घर में प्रवेश कर जाते हैं। नंबर दस, बिस्तर पर बैठकर कभी खाना ना खाएं, ऐसा करने से बुरे सपने आते हैं। नंबर ग्यारह, अगर घर से बाहर कोई शुभ काम के लिए जाता है तो तुरंत झाड़ू या पोछा नहीं लगाना चाहिए। नंबर बारह, नहाते समय एक पैर से दूसरा पैर रगड़ने से घोर गरीबी आती है। नंबर तेरह, महीने में किसी भी शुक्रवार को खीर बनाकर घर के सभी सदस्य खाएं और खिलाएं। नंबर चौदह, घर में जूते चप्पल इधर उधर बिखेर कर या उल्टे सीधे करके नहीं रखने चाहिए, इससे घर में अशांति उत्पन्न होती है। नंबर पंद्रह, कभी भी आटे के हाथ से खाना नहीं खाना चाहिए, इससे घर में कंगाली आती है। नंबर सोलह, दवाइयाँ अपने सिरहाने रखकर ना सोएं, नहीं तो उम्र भर दवाइयाँ सिरहाने ही रहेंगी। नंबर सत्रह, मंदिर से वापस आते समय कभी घंटी ना बजाएं, शक्तियां नाराज हो जाती हैं। नंबर अठारह, जब भी माताएं बहनें बाथरूम के अंदर स्नान करने जाती हैं तो वह नहाते वक्त अपने माथे की बिंदी को वहीं दीवार पर चिपका देती हैं, जिससे घर में नकारात्मकता छा जाती है। नंबर उन्नीस, पानी से भरा बर्तन सिरहाने रखकर न सोएं, इससे मन प्रभावित होता है, जिस कारण मानसिक रोग उत्पन्न होता है। नंबर बीस, सूर्यास्त के वक्त कभी भी दरवाजे पर खड़ा रहना या बैठना नहीं चाहिए। नंबर इक्कीस, नमक को हमेशा शीशे के बर्तन में दो लौंग डालकर रखना चाहिए, इससे घर में हमेशा बरकत बनी रहती है। नंबर बाईस, रसोई घर में माँ अन्नपूर्णा का वास माना गया है और कहते हैं कि रात के समय गलती से भी एक भी झूठा बर्तन रसोई में नहीं छोड़ना चाहिए। जो महिलाएं ऐसा करती हैं उस घर में कभी सुख शांति नहीं आती है। नंबर तेईस, पर्स या हैंडबैग पास रखकर नहीं सोना चाहिए, ऐसा करने से निर्धनता आती है। नंबर चौबीस, घड़ी को ना तो तकिए के नीचे रखें और ना ही दीवार घड़ी को बेड के सामने लगाएं, ऐसा करने से व्यक्ति तनाव में रहता है। नंबर पच्चीस, सप्ताह में एक बार सेंधा नमक से घर में पोछा जरूर लगाएं, इससे नकारात्मकता ऊर्जा दूर होती इससे नकार इससे नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है। नंबर छब्बीस, जिस घर की स्त्री अपने पति के प्रतिकूल वचन बोलती है तथा अपने परिवार का सम्मान नहीं करती है, उस घर में माँ लक्ष्मी का वास नहीं होता है। नंबर सत्ताईस, किसी और के इस्तेमाल किए गए कपड़े उधार नहीं लेने चाहिए। इससे भाग्य कमजोर होने के साथ साथ शारीरिक परेशानियां उत्पन्न होती हैं। नंबर अट्ठाईस, किसी भी प्रकार का कोई तेल पास रखकर नहीं सोना चाहिए, ऐसा करने से कठिनाई आती है। नंबर उनतीस, तवे को कभी भी सामने नहीं रखना चाहिए, हमेशा छिपा कर रखना चाहिए, इससे हमारा राहु खराब होता है। नंबर तीस, गीता के पंद्रहवें अध्याय को नित्य पढ़ने से घर में सुख शांति व समृद्धि आती है। नंबर इकतीस, महिलाएं सोने से पहले पूजा घर में प्रणाम करना ना भूलें। प्रणाम करने के बाद पूजा घर में पर्दा जरूर लगाएं।